वेलकम। तो आज बहुत लंबे अंतराल के बाद आपके लिए मैं दूसरा वीडियो लेके आ रहा हूँ। इस वीडियो में हम बात करेंगे लोएस्ट कॉमन मल्टीपल और हाईएस्ट कॉमन फैक्टर के बारे में, और शुरुआत में कॉन्सेप्ट्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, और जैसे जैसे हम वीडियो में आगे बढ़ेंगे कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स डिस्कस करेंगे। तो हर तरह के प्रॉब्लम्स मैं लेने वाला हूँ, तो वीडियो के अंत तक बने रहें ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट पूरी तरह से समझ में आ जाए। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले लोएस्ट कॉमन मल्टीपल और हाईएस्ट कॉमन फैक्टर की बात करें तो दो टर्म यहाँ पे आ रहा है। पहला टर्म आ रहा है फैक्टर। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर में क्या टर्म है? हाईएस्ट कॉमन और फैक्टर। और लोएस्ट कॉमन मल्टीपल में क्या टर्म है? लोएस्ट कॉमन एंड मल्टीपल। तो अगर आप नाम से ही देखें तो काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं, पर चलिए हम समझ लेते हैं फैक्टर क्या होता है। तो जैसे कि मैं एक नंबर ले लेता हूँ 36, और मैं आपसे पूछूं कि 36 के फैक्टर्स क्या क्या हैं, तो आप बोलेंगे कि 36 को क्या क्या नंबर डिवाइड कर सकता है। तो 1 डिवाइड कर सकता है, 2 कर सकता है, 3 कर सकता है, 4 कर सकता है, 5 नहीं करेगा, 6 कर सकता है, 7 8, 8 भी नहीं करेगा, 9 कर सकता है, आ, उसके बाद 12 डिवाइड करेगा, 18 डिवाइड करेगा और 36 भी अपने आप को डिवाइड करेगा। तो ये जो सारे नंबर्स हैं वो 36 के फैक्टर हैं, ठीक है। उसी तरह से मैं आपसे बोलूँ कि 12 के फैक्टर्स लिखिए तो आप क्या लिखोगे? 12 को डिवाइड करने वाला नंबर है 1 2 3 6, और यहाँ पे मैं मिस कर गया, मुझे यहाँ पे 4 भी लिखना चाहिए, तो मैं 1 2 3 4 और 6 और 12, तो यहाँ पे लिख दिया 4, फिर लिख दिया 6 और फिर लिख दिया 12। तो ये सारे 12 के फैक्टर्स हैं, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं कि मल्टीपल क्या होता है, तो मल्टीपल क्या होता है वो भी आपको आइडिया होगा, पर फिर भी for the sake of completeness मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। जैसे मैं आपसे पूछूं कि 7 के आप मल्टीपल लिखिए, तो 7 के मल्टीपल क्या क्या होंगे? 7 में अगर आप 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको 7 मिलेगा, 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 14 मिलेगा, 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 21 मिलेगा, 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 28 मिलेगा। तो ये सारे जो नंबर्स हैं वो 7 के मल्टीपल्स हैं, ठीक है। तो मल्टीपल क्या होता है और फैक्टर क्या होता है वो आपको क्लियर हो गया। तो जैसा कि डेफिनेशन बता रहा है कि अगर हम पहले बात करते हैं H.C.F की, यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर की, तो इसमें दो टर्म है और रादर तीन टर्म है, एक है हाईएस्ट, दूसरा है कॉमन और तीसरा है फैक्टर। तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालने के दो तरीके हैं। एक तो जो तरीका है उसको हम बोलते हैं फैक्टराइजेशन मेथड, ठीक है। तो एक तो तरीका जिसको हम बोलते हैं उसको हम बोलते हैं फैक्टराइजेशन मेथड, और जो दूसरा प्रोसेस होता है उसको हम बोलते हैं डिवीज़न मेथड, ठीक है। तो दोनों हम समझ लेंगे। कई बार हमें फैक्टराइजेशन मेथड का इस्तेमाल करना पड़ सकता है और कई बार हम डिवीज़न मेथड का इस्तेमाल करते हैं। ये प्रॉब्लम के नेचर पे डिपेंड करेगा कि कौन सा मेथड इस्तेमाल करना चाहिए या कौन सा मेथड सूटेबल है।
<coughs> सॉरी तो इसको समझने के लिए मान लो मैं तीन नंबर लेता हूँ। एक नंबर लेता हूँ फोर्टी टू फिर दूसरा नंबर लेता हूँ सिक्सटी थ्री और तीसरा नंबर लेता हूँ वन फोर्टी। और मैं आपसे पूछूँ कि इन तीनों का आप हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालिए, ठीक है? तो सबसे पहले हम क्या करते हैं 42 को उसका प्राइम फैक्टराइजेशन के फॉर्म में लिख लेते हैं। और प्राइम फैक्टराइजेशन क्या होता है ये भी आप थोड़ा समझ लीजिए। जैसे कि मान लीजिए हमारा नंबर है 42, ठीक है? तो आप 42 को कैसे डिवाइड करेंगे? जो स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर है जिससे हम 42 को डिवाइड कर सकते हैं वो है 2। तो 42 को अगर हम 2 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 21। फिर जो नेक्स्ट स्मॉलेस्ट प्राइम है और जो 21 को डिवाइड कर सकता है वो है 3, तो 3 से हम डिवाइड करेंगे तो आएगा 7। तो 42 का जो प्राइम फैक्टराइजेशन है वो है 2 to the power one into three to the power one into seven to the power one. और आइडियली हम क्या करते हैं, जब हम प्राइम फैक्टराइजेशन लिखते हैं तो लोएस्ट टू हाईएस्ट की तरह से लिखते हैं, मतलब जो सबसे स्मॉलेस्ट प्राइम है उसको पहले लिखते हैं, फिर नेक्स्ट स्मॉलेस्ट प्राइम और उसके बाद जो नेक्स्ट प्राइम है उसको लिखते हैं। उसी तरह से अगर आप 63 की बात करें तो यहाँ पे मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ। 63 को आप 2 से डिवाइड नहीं कर सकते, आप 3 से करोगे। 3 से डिवाइड करोगे तो आएगा आपका 21। 21 को भी फर्दर आप 3 से डिवाइड कर सकते हो तो फिर से आ जाएगा आपको 7। तो इसको हम लिख सकते हैं three square into seven to the power one. और अगर हम 140 की बात करें तो 140 का प्राइम फैक्टराइजेशन क्या होगा, 140 को अगर आप डिवाइड करेंगे 2 से तो आएगा 70, फिर 70 को 2 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 35, 35 को 2 और 3 से नहीं कर सकते, 5 से कर सकते हैं, तो 5 से किया तो आया 7। तो इस तरह से इसका जो प्राइम फैक्टराइजेशन है उसको हम लिख सकते हैं two square into five to the power one into seven to the power one. अब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हम कैसे निकालते हैं उसको हम समझ लेते हैं। तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालने के लिए हम क्या करते हैं कि इन जो अलग अलग प्राइम नंबर हमें मिले हैं इनके फैक्टराइजेशन में, जैसे कि यहाँ पे हमें टू मिला है, थ्री मिला है और सेवन मिला है, तो इसमें से उसके जो पावर हैं, जो स्मॉलेस्ट पावर हैं उसको हम लेते हैं, ठीक है। तो मान लो यहाँ पे जो टू है उसका यहाँ पे स्मॉलेस्ट पावर क्या है, यहाँ पे two to the power one है, यहाँ पे टू का कोई पावर नहीं है और यहाँ पे टू का पावर टू है, तो जो स्मॉलेस्ट पावर है वो क्या है, स्मॉलेस्ट पावर यानी कि टू का पावर जीरो है, ठीक है। मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ, पर हम डायरेक्ट भी इसको इग्नोर कर सकते थे क्योंकि टू जो है वो तीनों में कॉमन नहीं है, केवल इसमें है, फर्स्ट में है और थर्ड में है, सेकंड में नहीं है। उसी तरह से अगर आप नेक्स्ट प्राइम लो थ्री, तो थ्री का यहाँ पे पावर वन है, यहाँ पे थ्री का पावर टू है, पर यहाँ पे थ्री का कोई पावर नहीं है। तो थ्री का जो स्मॉलेस्ट पावर है वो क्या है, थ्री का स्मॉलेस्ट पावर है जीरो, क्योंकि तीसरे वाले प्राइम फैक्टराइजेशन में थ्री नहीं है।
अगर हम सेवन की बात करें तो सेवन का पावर यहाँ पे वन है, यहाँ भी वन है और यहाँ पे भी वन है। तो इनमें से जो मिनिमम पावर है वो है सेवन का पावर वन, तो हम लिखेंगे seven to the power one. तो जो प्रोडक्ट आएगा वो आएगा सेवन, यानी कि फोर्टी टू, सिक्सटी थ्री और वन फोर्टी का जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है वो है सेवन। I hope कि आपको ये प्रोसेस समझ में आ गया होगा। अगर आपको नहीं आया तो मैं एक छोटा सा सवाल और ले लेता हूँ। जैसे मैं आपसे बोलूँ कि आप 24 और 36 का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालिए। समझने के लिए तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि एक नंबर जो कि इन दोनों को डिवाइड करे, तो इन दोनों को डिवाइड करने वाला नंबर जो है और वो सबसे बड़ा भी हो तो 12 इसको डिवाइड करेगा और 12 इसको भी डिवाइड करेगा। 12 से बड़ा कोई ऐसा नंबर नहीं है जो इन दोनों को डिवाइड करेगा। तो जहाँ तक H.C.F की बात है वो तो हमें पहले से पता है कि ये 12 है, पर हम प्रोसेस को समझना चाहते हैं तो एक बार इसको हम दोबारा लिख लेते हैं। तो 24 को हम कैसे लिखेंगे? 24 को अगर हम प्राइम फैक्टराइजेशन लिखें तो टू से डिवाइड करेंगे तो 12 आएगा, फिर 12 को टू से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? सिक्स आएगा, फिर सिक्स को टू से डिवाइड करेंगे तो थ्री आएगा। तो इसका जो प्राइम फैक्टराइजेशन है वो है two to the power three into three to the power one. और अगर हम थर्टी सिक्स की बात करें तो थर्टी सिक्स का प्राइम फैक्टराइजेशन क्या है? टू से आया एटीन, फिर टू से आया नाइन, फिर थ्री से आया थ्री, ठीक है। तो ये हो गया फोर इंटू नाइन, तो इसको हम लिख सकते हैं two square into three square, ठीक है। तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कैसे निकालते हैं? जैसा कि आपको मैंने बताया कि जो कॉमन प्राइम है, यानी कि यहाँ पे कॉमन प्राइम है टू और टू, तो हमने यहाँ पे टू लिया और इनका जो पावर है उसमें से मिनिमम पावर लेते हैं। तो यहाँ पे पावर थ्री है, यहाँ पे पावर टू है, तो मिनिमम क्या हो गया? टू हो गया। और जो नेक्स्ट प्राइम फैक्टर है वो है थ्री और उसके जो मिनिमम पावर है उसको हम ले लेते हैं, तो थ्री का पावर वन है तो यहाँ पे ले लिया थ्री। तो इससे क्या मिला? Two into two four into three twelve, जो कि हमें पहले से पता था कि ये इसका प्राइम फैक्टराइजेशन और इसका जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है वो ट्वेल्व है। तो ये जो प्रोसेस हमने आपसे बताया फैक्टराइजेशन मेथड, तो I hope कि आपको ये क्लियर हो गया होगा कि फैक्टराइजेशन मेथड से हम कैसे प्राइम हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकाल सकते हैं। और हाईएस्ट कॉमन फैक्टर का ये कॉन्सेप्ट भी आपको पता चल गया होगा कि एक ऐसा फैक्टर हम ढूंढ रहे हैं, मतलब फैक्टर मतलब एक ऐसा नंबर ढूंढ रहे हैं जो सारे नंबर्स को डिवाइड करे जिनका भी हम हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकाल रहे हैं और वो सबसे बड़ा हो। तो जैसे कि यहाँ पे सेवन जो था इन तीनों का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर था, इसका मतलब सेवन एक ऐसा नंबर है जो तीनों को डिवाइड करेगा और सेवन से बड़ा कोई और नंबर नहीं है जो इन तीनों को डिवाइड कर सकता है, यानी कि सेवन एक ऐसा नंबर है जो हाईएस्ट है इन तीनों को डिवाइड करने वाला, ठीक है।
अब यही एग्जाम्पल मैं ले लेता हूँ। हमारे पास नंबर है 42, 63 और 140 और अगर हमें डिवीज़न मेथड से हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे? तो डिवीज़न मेथड से हम क्या करते हैं कि दो नंबर लेते हैं। मान लो हमने इनमें से दो नंबर लिया 63 और 42 तो 63 को हम 42 से डिवाइड करते हैं और इसको हम रिपीटेड डिवीज़न की मदद से करेंगे। तो एक बार में जाएगा यहाँ पे 42, फिर रिमाइंडर यहाँ पे आएगा 21, फिर 21 से हम डिवाइड करेंगे 42 को तो यहाँ पे टू टाइम्स ये डिवाइड हो जाएगा, 42, रिमाइंडर आ गया जीरो। ठीक है, तो 21 जो है इन दोनों का, यानी कि अगर मैं आपसे बोलूं कि H C F of forty two और 63 अगर हमें निकालना होता तो इनका H C F होता 21। पर अब हमें क्या करना है कि हमें इन तीनों का H C F निकालना है। तो जो प्रोसेस होता है वो ये होता है कि अगर आपको दो से ज़्यादा नंबर्स के H C F निकालने हो तो आप किसी दो का निकालिए और फिर जो H C F आए तो आप H C F आगे निकालना किसका है, 21 का, यानी कि जो हमारा H C F इन दो नंबर्स का आ गया उसका, और जो तीसरा नंबर है 140 का, उसको हम डिवीज़न मेथड से निकालेंगे। तो आप कैसे निकालेंगे, 140 आप लो, इसको आपको डिवाइड करना है 21 से, तो ये कितनी बार में आएगा, I think five six time या सिक्स टाइम्स में आएगा 126। तो रिमाइंडर आया 14, फिर 14 को आप डिवाइड करो 21 से, तो एक बार में आएगा, यहाँ से आया 7, और फिर 7 से आप डिवाइड करोगे अगर 14 को तो ये टू टाइम्स में चला जाएगा, यहाँ पे 14 आएगा, स्पेस नहीं है पर मैं आपको लिख देता हूँ, रिमाइंडर आ जाएगा जीरो। ठीक है, तो या मैं आपको यहाँ पे दोबारा करके दिखा देता हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो। मैं बोला था कि 140 को हमें डिवाइड करना है 21 से, तो सिक्स टाइम्स हमने लिखा 126 और फिर यहाँ पे रिमाइंडर आया 14, 14 को हमने डिवाइड करना है किससे, 21 को डिवाइड, 14 से 21 को करना है, तो वन बार में हमारा पे यहाँ पे आया 14, फिर 7, 7 में हमें सेवन को हमें आ, मतलब 14 को 7 से डिवाइड करना है तो टू टाइम्स में आ जाएगा 14, तो रिमाइंडर आ गया जीरो। तो जो लास्ट डिवाइज़र है 7 वो हमारा H C F होता है। तो इन तीनों नंबर का जो H C F है वो कितना आया, वो आया 7। प्रोसेस क्या है कि पहले दो का निकाला, फिर जो H C F आया उसका और तीसरे नंबर का H C F निकाला डिवीज़न में सबसे। तो ये दोनों प्रोसेस I guess कि आपको क्लियर हो गया होगा कि कैसे हमें H C F निकालना है। ठीक है, अब L C M कैसे निकालना है, तो L C M का भी दो प्रोसेस है। L C M, मैं ये आपको दोनों, आप सोच रहे होंगे कि दोनों बताने का क्या फ़ायदा अगर हम एक की मदद से निकाल सकते हैं, क्योंकि आपको जब कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो और जो भी किसी प्रॉब्लम्स के अंदर रिक्वायरमेंट हो उसके हिसाब से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो इसमें एक तो होता है फैक्टराइजेशन मेथड, इसमें भी एक फैक्टराइजेशन मेथड होता है और दूसरा होता है कॉमन डिवीज़न मेथड। तो मैं आपको दोनों समझा देता हूँ, इसमें एक एक एग्जाम्पल ही लेंगे, ठीक है। फैक्टराइजेशन मेथड होता है पहला मेथड और दूसरा मेथड होता है common division method, common division method, ठीक है। तो चलिए इसको हम पहले आपको समझा देते हैं दोनों को और फिर इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम लेने वाले हैं। आप वीडियो में बने रहें क्योंकि अभी आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा तो फिर कभी भी दिक्कत नहीं होगी। तो जैसे एक सिंपल एग्जांपल मैं आपसे ले लूँ, पूछूँ कि आप हमारे पास मान लो चार नंबर है, सिक्सटीन, ट्वेंटी फोर, थर्टी सिक्स और फिफ्टी फोर, ये चार नंबर ले लिया और मैं आपसे पूछूं कि इसका लोएस्ट कॉमन मल्टीपल निकालिए। तो जैसा कि नाम आपको सजेस्ट कर रहा है लोएस्ट कॉमन मल्टीपल, यानी कि हम एक ऐसा नंबर ढूंढ रहे हैं जो इन सब के मल्टीपल हो, यानी कि उस नंबर में 16 से 24 से 36 से और 54 सबसे डिवाइड हो जाए, वो नंबर्स कॉमन हो, यानी कि ये चारों से डिवाइड हो जाए और साथ ही साथ वो लोएस्ट हो। तो ऐसा नंबर जो इन चारों से डिवाइड भी हो जाए और सबसे छोटा हो उसको हम बोलते हैं lowest common multiple. Factorisation method क्या होता है आप जल्दी से समझ लें। 16 का प्राइम फैक्टराइजेशन लिखेंगे तो two to the power four आएगा, मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ two into two into two into two into two four times. Twenty four का क्या आएगा, अगर आप इसको लिखोगे तो 24 होता है एट इंटू थ्री, तो उसको हम लिख सकते हैं two to the power three into three to the power one. अगर मैं आपसे पूछूँ 36 का प्राइम फैक्टराइजेशन क्या होगा तो ये होता है नाइन इंटू फोर यानी कि two square into three square. और अगर मैं आपसे पूछूं कि 54 का प्राइम फैक्टराइजेशन क्या होगा तो ये 54 कैसे होगा, टू से करोगे तो 27 और 27 फिर हो जाएगा three to the power three, ठीक है। तो जो L C M है, अगर हम फैक्टराइजेशन मेथड की बात करें तो H.C.F में हम क्या करते थे, जो लोएस्ट पावर होता था, इनके जो प्राइम, जो कॉमन प्राइम नंबर होते थे उनका लोएस्ट पावर। तो इसमें जो प्राइम नंबर है, पहला प्राइम नंबर टू है और टू का हाईएस्ट पावर हमें लेना होता है। तो यहाँ पे टू का पावर वन है, यहाँ पे टू का पावर टू है, यहाँ पे टू का पावर थ्री है, यहाँ पे टू का पावर फोर है, तो हमने यहाँ पे ले लिया टू का पावर फोर। जो दूसरा प्राइम इनके फैक्टराइजेशन में आ रहा है वो आ रहा है थ्री, तो थ्री का यहाँ पे कोई पावर नहीं है, यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे थ्री है, तो यहाँ पे हम ले लेंगे three to the power three. तो इसको अगर हम मल्टीप्लाई करें तो आएगा सिक्सटीन इंटू ट्वेंटी सेवन, तो कितना आ जाएगा टू सेवेंटी और वन हंड्रेड थर्टी फाइव और प्लस ट्वेंटी सेवन, यानी कि ये आ जाएगा फोर हंड्रेड थर्टी टू। तो फोर हंड्रेड थर्टी टू एक ऐसा नंबर है जो सिक्सटीन से ट्वेंटी फोर से थर्टी सिक्स से और फिफ्टी फोर सबसे डिवाइड हो जाएगा और साथ ही साथ ये स्मॉलेस्ट नंबर है। तो ये प्रोसेस होता है फैक्टराइजेशन मेथड। आप अंतर समझ पाए होंगे। पहले के केस में हम क्या ले रहे थे, पहले के केस में हम ले रहे थे जो प्राइम फैक्टर्स आ रहे थे उसके लोएस्ट पावर को ले रहे थे और इसमें हम उसके हाईएस्ट पावर को ले रहे हैं। अगर कोई प्राइम फैक्टर प्रेजेंट नहीं है तो उसको हम उसका पावर ज़ीरो ले सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम इसको बोल सकते थे कि ये three to the power zero है, ठीक है। तो अगर हमें इसका H.C.F निकालना होता ताकि आपका कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाए, तो H.C.F हम कैसे निकालते? इनमें जो सबसे लोएस्ट पावर आता टू का, वो आता वन, क्योंकि यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे फोर है, तो टू का पावर वन। और यहाँ पे जो थ्री का सबसे लोएस्ट पावर आता, वो थ्री का सबसे लोएस्ट पावर क्या आता? जीरो। तो हम लिखते three to the power zero, तो इसका जो आंसर आता है टू। मतलब टू एक ऐसा नंबर है जो इन चारों को डिवाइड कर सकता है। अगर आप और कोई नंबर लें तो वो ऐसा नंबर नहीं होगा जो इन चारों को डिवाइड करेगा, ठीक है। तो इसका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर यहाँ पे होता है टू। अगर मैं आपसे पूछूं कि इसका कॉमन डिवीज़न मेथड क्या है, तो आपने बचपन में पढ़ा भी होगा, पर फिर भी मैं आपको समझा देता हूँ कि 16, 24, 36 और 54 अगर इसका हमें L.C.M निकालना है आ, कौन से मेथड से, कॉमन डिवीज़न मेथड से, तो उसका प्रोसेस क्या होता है कि हम इसको एक ऐसा स्मॉलेस्ट प्राइम लेते हैं तो इन सबको डिवाइड करें। तो यहाँ पे टू है, टू से डिवाइड करने पे सिक्सटीन एट आ जाएगा, ट्वेंटी फोर को डिवाइड करोगे तो ट्वेल्व आएगा, थर्टी एट को डिवाइड करोगे तो एटीन आएगा और फिफ्टी फोर को डिवाइड करोगे तो ट्वेंटी सेवन आएगा। फिर नेक्स्ट में हमें क्या करना है, फिर से एक ऐसा प्राइम ढूंढना है जो इन सबको डिवाइड करे। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पे दो से आप दोबारा कर सकते हो, तो आएगा फोर, फिर यहाँ से आएगा आपका सिक्स, फिर यहाँ से आएगा आपका नाइन और फिर यहाँ से आएगा आपका ट्वेंटी सेवन। ट्वेंटी सेवन टू से डिवाइड नहीं होगा। कुछ लोग सोच रहे होंगे कि हम यहाँ पे कोई बड़ा नंबर से भी ले सकते थे, पर प्रोसेस आपको क्लियर हो जाए, हम स्मॉलेस्ट प्राइम से शुरुआत करते हैं, फिर हम टू से दोबारा करेंगे, क्योंकि मिनिमम दो ऐसे नंबर होने चाहिए जो कि उस नंबर से डिवाइड हो जाने चाहिए। तो टू से अगर हम दोबारा इन सबको डिवाइड करें तो यहाँ पे टू आएगा, यहाँ पे थ्री आएगा, यहाँ पे नाइन आएगा और यहाँ पे ट्वेंटी सेवन आएगा। अब इसको हम टू से डिवाइड नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो टू से हमने कोई मतलब कम से कम दो नंबर ऐसे नहीं है जो टू से डिवाइड होंगे, पर दो नंबर ऐसे हैं जो थ्री से डिवाइड होंगे। तो थ्री से अगर हम डिवाइड करें तो थ्री से टू को डिवाइड करने पे हम टू को कॉपी करते हैं, क्योंकि थ्री टू को डिवाइड नहीं कर पाएगा। थ्री को थ्री से डिवाइड करें तो वन आएगा, थ्री को नाइन नाइन को थ्री से डिवाइड करें तो थ्री आएगा और ट्वेंटी सेवन को थ्री से डिवाइड करें तो नाइन आएगा। फिर से हमें क्या करना है, थ्री और नाइन को हम थ्री से डिवाइड कर सकते हैं, तो बाकी जो नंबर्स हैं टू और वन वो कॉपी हो जाएगा। थ्री को थ्री से डिवाइड करेंगे तो वन आएगा और नाइन को थ्री से डिवाइड करेंगे तो थ्री आएगा। तो अब हमें आगे डिवाइड करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कोई ऐसा नंबर दो बार नहीं आ रहा है जिसको ना ही हम दो से डिवाइड कर सकते हैं ना ही हम थ्री से डिवाइड कर सकते हैं। तो L.C.M कैसे निकलेंगे, इन सब का प्रोडक्ट लेना होता है, टू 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 और यहाँ भी टू, यानी कि आप जैसा देख रहे हैं कि टू इनके प्रोडक्ट में चार बार आएगा तो two to the power four, और थ्री यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है और यहाँ पे आ रहा है, तो ये three to the power three.
वन वन भी आ रहा है, कुछ लोग बोल सकते हैं, पर वन लिखने से कोई प्रोडक्ट में अंतर नहीं आएगा, तो जो हमारा फाइनल आंसर आएगा वही आएगा two to the power four into three to the power three, यानी कि फोर थर्टी टू। तो ये प्रोसेस है L C M और H C F निकालने का। I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा, दोनों मेथड हमने आपको बता दिए। अब कुछ और इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो आपको पता होने चाहिए। एक तो जो रिजल्ट है वो ये है कि अगर दो नंबर है ए और बी तो इनका जो प्रोडक्ट होता है, product of A and B, A and B ये इक्वल होता है किस चीज़ के, ये इक्वल होता है LCM of A and B into H C F of A and B. ये बहुत ही पॉपुलर रिजल्ट है और इसके ऊपर क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट रिमार्क हो गया। दूसरा जो इंपॉर्टेंट रिमार्क मैं यहाँ पे देना चाहता हूँ वो ये कि दो नंबर्स को हम को प्राइम या रिलेटिवली प्राइम कब बोलते हैं। दो नंबर को प्राइम या रिलेटिवली प्राइम, ये टर्म इंपॉर्टेंट है, इसको आप समझ लीजिए। दो नंबर्स को को प्राइम या रिलेटिवली प्राइम तब बोलते हैं जब उनका मान लो दो नंबर है ए और बी और इनका H.C.F, इनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर अगर वन के बराबर हो तो उन दो नंबर्स को हम रिलेटिवली प्राइम या को प्राइम बोलते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर आप मुझसे पूछें तो मैं आपसे बोलूँ कि H.C.F निकालिए किन दो नंबर्स का, फॉर एग्जांपल 24 और 25 का निकालें तो इनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन होगा, तो ये 24 और 25 जो है वो को प्राइम नंबर बोले जाएंगे, ठीक है। आ, उसी तरह से मैं आपसे पूछूं कि 12 और नाइनटीन का आप हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या होगा, तो 12 और 19 का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो होगा वो वन होगा, तो 12 और 19 भी आपस में रिलेटिवली को प्राइम हो गए, ठीक है। अब जो इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है वो है कि अगर हमें फ्रैक्शंस के L C M या H.C.F निकालना हो, L C M and H C F, H C F of fractions, तो ये भी आपको आइडिया होना चाहिए और ये भी आपसे सवाल पूछा जा सकता है। तो देखिए इसमें हम कैसे करते हैं, जैसे कि इसका पहले फार्मूला लिख लेते हैं कि अगर हमें H.C.F निकालना हो फ्रैक्शंस का, तो H.C.F कैसे निकालते हैं। हम जितने भी फ्रैक्शंस हैं उनका सबसे पहले H.C.F निकालने के लिए उनके न्यूमरेटर का, तो हम यहाँ पे लिखते हैं H C F of numerators, H C F of numerators ऊपर वाले का। I hope कि आपको ये आइडिया है कि न्यूमरेटर क्या होता है और डिनोमिनेटर क्या होता है। और नीचे हम लिखते हैं L C M of denominators, denominators.
न्यूमरेटर मतलब अंश और डिनोमिनेटर मतलब हर। <laughs> L.C.M कैसे निकालते हैं? L.C.M में सीधा है, जैसे कि याद कैसे रखोगे, जैसे कि H.C.F निकालना है तो ऊपर में हम H.C.F लिखते हैं और नीचे में हम L.C.M लिखते हैं। L.C.M निकालना हो तो ऊपर में हमें क्या लेना पड़ेगा, L.C.M of न्यूमरेटर। ऊपर वाला ऊपर ही रहेगा, नीचे वाला नीचे ही रहेगा, इसमें हमें कोई चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। तो L.C.M of न्यूमरेटर्स ले लेते हैं और फिर हम H.C.F of H.C.F of denominators ले लेते हैं, डेनोमिनेटर्स। ठीक है, एग्जाम्पल से आपको क्लियर हो जाएगा, तो आप इसको समझ लीजिए। मैं मान लो आपका एक एग्जाम्पल लेता हूँ कि हमारे पास चार फ्रैक्शन है, जैसे टू बाई थ्री है, एट बाई नाइन है, सिक्सटीन बाई एटी वन है और टेन बाई ट्वेंटी सेवन है। और मैं आपसे पूछूं कि इन सब का H.C.F निकालिए, तो H.C.F के लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको H.C.F निकालना पड़ेगा न्यूमरेटर्स का, यानी कि टू, एट, सिक्सटीन और टेन का। और L.C.M किसका लेना पड़ेगा, L.C.M लेना पड़ेगा डिनोमिनेटर्स का। तो डिनोमिनेटर में क्या है, थ्री है, नाइन है, एटी वन है और ट्वेंटी सेवन है। तो I hope कि आपको अभी तक क्लियर हो चुका होगा कि एक ऐसा नंबर जो इन सबको डिवाइड करे और कॉमन हो तो वो तो टू ही होगा, क्योंकि टू को डिवाइड करने वाला टू है और बाकी टू एट को भी, सिक्सटीन को भी और टेन को भी डिवाइड कर देगा। L.C.M कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पे ऑब्वियस है कि एटी वन को थ्री नाइन डिवाइड कर देगा और एटी वन को ट्वेंटी सेवन भी डिवाइड कर देगा, twenty seven into I think three times या, तो यहाँ जो L.C.M है वो एटी वन है। तो ये S H, H C F हो गया इन चारों आपके आ, क्या बोलते हैं उसको, फ्रैक्शंस का। अगर मैं आपको बोलूँ कि इन चारों का आप L.C.M निकालिए तो L.C.M क्या होगा, L.C.M होगा, हमें L.C.M लेना है, हमें L.C.M किसका लेना है, न्यूमरेटर्स का, यानी कि टू का, एट का, सिक्सटीन का और टेन का। और H.C.F किसका लेना है, H.C.F लेना है हमें डिनोमिनेटर का, यानी कि थ्री का, नाइन का, एटी वन का और ट्वेंटी सेवन का। तो L.C.M क्या होगा, टू, एट, सिक्सटीन और टेन का। I think अगर आप एक कॉमन जो मल्टीपल है और स्मॉलेस्ट हो तो I guess कि एटी होगा। आप इसको वेरीफाई करिए, क्योंकि एटी को सिक्सटीन भी डिवाइड करेगा, टेन भी करेगा। एक ऑब्वियस सी बात ऐसे भी है कि अगर हमें टेन से डिवाइड करना है तो वो नंबर के लास्ट में जीरो होना चाहिए, तो ट्वेंटी नहीं हो सकता है, थर्टी नहीं हो सकता है, फोर्टी नहीं हो सकता है, पर फोर्टी में सिक्सटीन से डिवाइड नहीं होगा। उसी तरह से तो आप इसको गेस भी कर सकते हैं। और H C F three, nine, eighty one और ट्वेंटी सेवन का क्या होगा, तो वो थ्री होगा, क्योंकि एक ऐसा टर्म जो थ्री, नाइन, एटी वन और ट्वेंटी सेवन को डिवाइड करे वो थ्री है और थ्री सबके कॉमन में भी आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से हम फ्रैक्शंस के L.C.M और H.C.F को निकाल सकते हैं। I hope कि अभी तक आपने हमने जो बातचीत की है इस वीडियो में उसमें आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं है।
वीडियो में ऑलरेडी हम अराउंड 24 मिनट्स का टाइम ले चुके हैं, पर आगे हम बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम करने वाले हैं, तो इसको आप देखते रहें ध्यान से, ठीक है। एक और कॉन्सेप्ट है कि जैसे डेसिमल्स का L.C.M और H.C.F कैसे निकालते हैं डेसिमल का। तो इंक को मैं चेंज कर देता हूँ, L C M, L C M and H C F of decimals. तो मान लो बहुत सारे डेसिमल दिए गए हों तो उसको हम एक एग्जाम्पल से समझेंगे। तो पहला जो है, जैसे कि हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं कि हमारे पास मान लो फ्रैक्शन है 0.63 है, 1.05 है और, और 2.1 है। तो सबसे पहले अगर हमें H.C.F की बात करनी हो तो दोनों केसेस में मैं पहले H.C.F की बात करता हूँ। तो सबसे पहले क्या करना होता है पहले स्टेप में कि जो जितने भी डेसिमल्स हैं या जितने भी नंबर्स हैं सबके डेसिमल के बाद जो नंबर्स हैं उसको बराबर करना है। यानी कि यहाँ पे सिक्स थ्री है, वहाँ पे जीरो फाइव है, तो इसको हम टू पॉइंट वन को टू पॉइंट वन जीरो लिख देते हैं ताकि डेसिमल के बाद जो नंबर्स हैं वो बराबर हो जाए। तो हमने यहाँ पे लिख दिया टू पॉइंट वन जीरो, यहाँ पे दो नंबर है डेसिमल के बाद, यहाँ पे दो है और यहाँ पे दो है। अब नेक्स्ट स्टेप में हम इनको इग्नोर कर देते हैं, हम इनको डेसिमल्स को हटा देते हैं, विदाउट डेसिमल हम इन तीनों नंबर्स को लिख देते हैं। अब इन तीनों नंबर का विदाउट डेसिमल जो हमने लिखा इनका H.C.F निकाल लेते हैं। तो H.C.F कैसे निकालना है वो प्रोसेस आपको क्लियर हो चुका है और यहाँ पे आप कॉमन सेंस से या ऑब्जर्वेशन से देख सकते हैं कि एक ऐसा नंबर जो तीनों को डिवाइड करे और सबसे बड़ा हो तो 21 हो सकता है, क्योंकि 21 63 को 105 और 210 तीनों को डिवाइड करेगा, तो ये 21 हो गया। अब हमने जब ये डेसिमल्स को इग्नोर किया था तो डेसिमल के बाद कितने नंबर्स थे, दो नंबर्स थे, तो हमें 21 के मतलब दो नंबर्स के राइट से दो नंबर्स के बाद हमें डेसिमल को प्लेस करना पड़ेगा। यानी कि अगर हम H.C.F की बात करें, H.C.F किसकी, 0.63, 1.05 और 2.10 के H.C.F की बात करें तो ये 0.21 होगा। कॉन्सेप्ट आपने समझा क्या है कि सबसे पहला स्टेप ये है कि डेसिमल्स के बाद हमें नंबर्स को बराबर कर देना है। तो यहाँ पे डेसिमल के बाद दो नंबर था, यहाँ पे डेसिमल के बाद दो नंबर था जीरो और फाइव, और यहाँ पे डेसिमल के बाद एक ही नंबर था, तो उसको हमने बराबर करने के लिए एक जीरो डाल दिया जो कि परमिसिबल है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद हमने जो डेसिमल्स है उसको इग्नोर कर दिया, यानी कि 63, 105 और 210 ले लिया। इन तीनों का H.C.F 21 आया। अब डेसिमल्स के बाद दो नंबर थे तो राइट से हमने दो नंबर्स काउंट करके डेसिमल को प्लेस कर दिया, जो आया वो हमारा आ, क्या हो गया, हमारा H.C.F हो गया। L.C.M का भी सेम प्रोसेस है। L.C.M में हम क्या करते हैं कि जैसे ये तीन नंबर है तो हमें आ, डेसिमल के बाद जो नंबर्स हैं उनको बराबर करने हैं। तो 2.1 को हमने 2.10 कर दिया। अब हम L.C.M निकाल लेते हैं। किसका L.C.M हम निकाल लेते हैं? डेसिमल्स को इग्नोर करके 63, 105 और 210 का। और इनका जो L.C.M आएगा वो आप निकाल सकते हैं, वो आएगा 630। और फिर वही काम करते हैं कि अगर हमें L.C.M निकालना हो डेसिमल्स के साथ तो 0.63, 1.05 और 2.10 का, तो दो नंबर्स राइट से हम काउंट करके डेसिमल को प्लेस कर देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा 6.30। तो प्रोसेस सेम है, बस ध्यान ये रखना है कि आप डेसिमल्स को जो है डेसिमल के बाद जो नंबर ऑफ डिजिट्स हैं उसको बराबर करिए और उसके अलावा डेसिमल्स को इग्नोर करके H.C.F या L.C.M निकालिए और फिर अप्रोप्रिएटली आप डेसिमल के बाद you know right से काउंट करके डेसिमल को प्लेस कर दीजिए। ठीक है, ओके। तो जो कॉन्सेप्ट्स की बात थी वो हमने कर ली। आ, हमने क्या क्या कॉन्सेप्ट की बात की कि फैक्टर्स क्या होते हैं, मल्टीपल क्या होते हैं, H.C.F या L.C.M कैसे निकालना होता है, दो दो मेथड हमने बताए, फैक्टराइजेशन और डिवीज़न मेथड, और उसके अलावा प्रोडक्ट ऑफ दो नंबर जो है उनके H.C.F और L.C.M के प्रोडक्ट के भी बराबर होते हैं, फ्रैक्शंस के कैसे L.C.M और H.C.F निकालने हैं, डेसिमल के कैसे निकालने हैं, तो ये सारी चीज़ों के बारे में हमने बात की। अब हम कुछ इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम्स करने वाले हैं और हमारे पास बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं, तो आप वीडियो के अंत तक बने रहें। मैं आपको दिखा देता हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, तो टोटल हम बारह प्रॉब्लम करने वाले हैं और आ, मुझे लगता है कि बारह प्रॉब्लम को हम ज़्यादा समय लिए बिना कर पाएंगे, तो आप ध्यान से देखते रहें इसको। चलिए पहला प्रॉब्लम लेते हैं। Two numbers are in the ratio of three is to four and their L.C.M is eighty four. Find the numbers. तो इस तरह के प्रॉब्लम्स को हम कैसे सॉल्व करते हैं, इसका सॉल्यूशन बड़ा ही सिंपल होता है कि अगर दो नंबर्स हैं और उनका ratio three is to four है तो आ, वो दो नंबर्स हम क्या ले लेते हैं, वो दो, दो नंबर्स हम ले लेते हैं three x and four x. ठीक है, तो वो हम दो नंबर्स ले लेते हैं क्या, three x and four x, क्योंकि उनका रेशियो है थ्री इज टू फोर के फॉर्म में, तो हमने ले लिया कि मान लो वो नंबर है थ्री एक्स और फोर एक्स। अब उसका L.C.M क्या होगा, L.C.M हम कैसे निकालेंगे थ्री एक्स और फोर एक्स का, क्योंकि अगर आप थ्री एक्स और फोर एक्स का L.C.M निकालोगे तो ट्वेल्व एक्स होगा। ठीक है, I hope कि आपको ये बात पता चल रहा है कि एक ऐसा टर्म जो कि थ्री एक्स से डिवाइड हो जाए और फोर एक्स से डिवाइड हो जाए, तो एक्स तो रहेगा वहाँ पे मल्टीपल, आप ऐसे देख सकते हो ना कि थ्री इंटू एक्स और इसको देख सकते हो इन फोर इंटू एक्स, तो थ्री और फोर का L.C.M ट्वेल्व है तो ये L.C.M हो गया ट्वेल्व इंटू एक्स। पर प्रॉब्लम में हमें क्या दिया गया है, प्रॉब्लम में हमें दिया गया है ये एटी फोर के बराबर, तो यहाँ से हमें एक्स क्या पता चला, यहाँ से हमें एक्स पता चला सेवन, ठीक है। तो जो नंबर्स हैं वो क्या है, थ्री इंटू सेवन यानी कि ट्वेंटी वन और दूसरा नंबर है फोर इंटू सेवन यानी कि ट्वेंटी एट। तो ये आंसर हो गया कि दो नंबर्स जिनका ratio three is to four था और L C M eighty four है, तो दो नंबर हो गया twenty one and twenty eight. बड़ा ही सिंपल सवाल है। जो दूसरा प्रॉब्लम है वो हमने अभी कॉन्सेप्ट डिस्कस किया है कि the H C F of two number is eleven, ठीक है। तो H C F eleven है और उनका L C M है सिक्स नाइन्टी थ्री, ठीक है, सिक्स नाइन्टी थ्री और एक नंबर है सेवेंटी सेवन। तो प्रोसेस क्या होता है कि जो H C F into L C M होता है वो नंबर, एक नंबर सेवेंटी सेवन है और दूसरा नंबर मान लो हम उसको एक्स बोल देते हैं, तो एक्स क्या होगा, एक्स होगा eleven into six ninety three by seventy seven. तो यहाँ से आपको सेवन कैंसिल हो गया और सिक्स नाइन्टी थ्री को अगर आप डिवाइड करोगे तो नाइन टाइम्स सिक्सटी थ्री और फिर क्या आएगा, सिक्स इंटू थ्री, तो यानी कि नाइन्टी नाइन आ जाएगा। तो ये आंसर हो गया नाइन्टी नाइन। ये फॉर्मूला बेस्ड है, आ, तो इसमें कोई डाउट नहीं है। अब find the greatest number which dividing, इस यहाँ पे थोड़ा सा कुछ इशू है तो इसको देख लेते हैं। तो यहाँ पे ये था कि ऑन था, तो find the greatest number which on dividing 1657 and two thousand thirty seven leaves remainder six and five respectively. इस तरह के सवाल खूब पूछे जाते हैं एग्जाम्स के, एप्टीट्यूड के एग्जाम में, तो इसको आप देखें। तो इसमें एक प्रोसेस होता है कि एक ऐसा नंबर निकालना है जो जिसको इससे और इससे डिवाइड करने पे रिमाइंडर सिक्स और फाइव है। तो इस तरह के प्रॉब्लम्स को हम कैसे सॉल्व करते हैं, इसमें हम क्या करते हैं कि 1657 से डिवाइड करने पे हमें रिमाइंडर क्या आना चाहिए, हमें रिमाइंडर आना चाहिए सिक्स, तो हम इसका माइनस सिक्स कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हमें आ जाएगा 1651 और 2037 से डिवाइड करने पे हमें रिमाइंडर फाइव आना चाहिए, तो हम क्या करते हैं कि 2037 में से हम फाइव डिवाइड कर लेते हैं, तो हमें यहाँ पे आ जाएगा टू थाउजेंड थर्टी टू, ठीक है। पूछ क्या रहा है कि find the greatest number which on dividing sixteen fifty fifty seven and two thousand thirty seven leaves remainder six and five. मतलब हमें वैसा नंबर निकालना है कि जिसको, जिस नंबर से अगर हम 1657 को और 2037 को डिवाइड करें तो 1657 को डिवाइड करने पे रिमाइंडर आए छः और 2037 को डिवाइड करने पे रिमाइंडर आए फाइव। तो क्या करना होता है कि आ, सबसे पहले हम उसमें से जो रिमाइंडर्स हैं उन दोनों नंबर्स में से सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं और इन दोनों नंबर का हम H.C.F निकालते हैं। तो H.C.F हम डिवीज़न मेथड से निकाल लेते हैं। 2032 को हम डिवाइड करते हैं 1651 से, आ, एक बार में जाएगा 1651, फिर माइनस करोगे तो two minus one one, thirteen में से फाइव गया तो कितना आएगा एट, और ये नाइन हो जाएगा, नाइन में से सिक्स जाएगा तो थ्री, और ये वन वन में से वन जाएगा तो जीरो। डिवीज़न आपको आना चाहिए। सिक्सटीन फिफ्टी वन को अब डिवाइड करना है तो ये कितने बार में जाएगा, five times, fifteen, no five times नहीं जाएगा, फोर टाइम्स ही जाएगा। तो यहाँ से आएगा फोर, आठ चौका बत्तीस का दो हाथ में तीन, चार तीन बारह, तीन पंद्रह, ठीक है। तो पंद्रह सौ चौबीस आ गया। इसको माइनस करोगे, ग्यारह में से चार गया सात, ये हो गया आपका कितना, चार, चार में से दो गया दो, और यहाँ से आपका बचा पाँच, पाँच, सॉरी छः, छः में से पाँच गया एक, तो एक सौ सत्ताईस को हमें डिवाइड करना है थ्री एटी वन, तो ये आई थिंक थ्री टाइम्स में हो जाएगा, तो ये थ्री एटी वन और रिमाइंडर आ गया जीरो। तो H C F कितना आ गया, H C F of sixteen fifty one और टू थाउजेंड थर्टी टू, ये आ गया आपका वन हंड्रेड ट्वेंटी सेवन। यानी कि अगर वन हंड्रेड ट्वेंटी सेवन में को अगर आप सिक्सटीन फिफ्टी सेवन, सॉरी मैं दोबारा बोलता हूँ, अगर सिक्सटीन फिफ्टी सेवन को वन हंड्रेड ट्वेंटी सेवन से आप डिवाइड करोगे तो देखो अगर ये तो सिक्सटीन फिफ्टी वन तो डिवाइड हो जाएगा, लेकिन सिक्सटी फिफ्टी सेवन को डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर आएगा सिक्स। ये कॉन्सेप्ट आप समझ पाए, कॉन्सेप्ट क्या यहाँ पे इस्तेमाल हो रहा है? तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। इस तरह के सवाल खूब पूछे जाते हैं, ये तीन नंबर भी होते तो भी हम वही करते कि जो हमें रिमाइंडर चाहिए वो हम माइनस कर लेते हैं और फिर इनका H C F निकाल लेते हैं। और आपको ये पता चल गया कि 127 जो H C F है वो 1651 को डिवाइड कर देगा, पर अगर वो 6057 लेंगे तो वहाँ से रिमाइंडर 6 आ जाएगा। उसी तरह से टू हन-, टू थाउजेंड थर्टी टू को 127 डिवाइड कर देगा, पर रिमाइंडर आ जाएगा 5, ठीक है, अगर आप टू थाउजेंड थर्टी सेवन को डिवाइड करो तो, ठीक है। अब देखिए, find the largest number which divide 62, 132 and 237 to leave the same remainder in each case. ये भी बहुत एक इम्पॉर्टेंट सवाल है और कई बार पूछा भी जाता है। तो देखो, हमें एक ऐसा नंबर निकालना है जिसको sixty two, one thirty two और टू थर्टी सेवन को डिवाइड किया जाए जिस नंबर से, तो सेम ही रिमाइंडर है, मतलब एक ही जैसा रिमाइंडर है। तो इसमें हमें क्या करना होता है, मैं आपको प्रोसेस समझा देता हूँ कि जो रिक्वायर्ड नंबर है, रिक्वायर्ड नंबर क्या होता है कि अगर हमें सेम रिमाइंडर चाहिए तो हम H.C.F निकालते हैं किनका, H.C.F हमें निकालना होगा इन दो नंबर्स के बीच का जो डिफरेंस है, H.C.F of difference of 132, 132 minus 62, ठीक है, और फिर जो नेक्स्ट दो नंबर है 237 माइनस 132 और जो थर्ड पेयर है 62 एंड 237, तो 237 minus sixty two. मैं दोबारा बताता हूँ क्या करना होता है। हमें क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है कि फाइंड द लार्जेस्ट नंबर, हमें वो सबसे बड़ा नंबर निकालना है जो कि अगर जिस नंबर से अगर हम 62 को और 132 को और 237 को डिवाइड करें तो जो रिमाइंडर आए वो सेम आए। तो इस केस में हमें क्या करना पड़ता है कि और जितने भी नंबर्स हैं उनके पेयर्स हम लेते हैं, 62 और 132, इनका डिफरेंस लिया, 132 और 237 का डिफरेंस लिया और 62 और 237 का डिफरेंस लिया, यानी कि हमें उनका H.C.F निकालना है। H.C.F किसका किसका निकालना है, ये कितना डिफरेंस आएगा, ये डिफरेंस आएगा आई थिंक 70, ये आएगा फाइव, वन हंड्रेड फाइव और ये two thirty seven minus sixty two तो फाइव और सेवन तो वन सेवेंटी फाइव। तो इन तीनों का H.C.F क्या होगा, इन तीनों का H.C.F अगर आप निकालेंगे तो I guess कि आप निकाल पाएंगे, वो होगा 35, क्योंकि 35 70 को, 105 को और 175 तीनों को डिवाइड करेगा। तो 35 वो नंबर होगा, अगर आप जैसे कि इस क्वेश्चन का मतलब अगर आपको समझना हो तो अगर आप 62 को 35 से डिवाइड करें तो ये एक बार में डिवाइड होगा और जो रिमाइंडर आएगा वो बारह में से पाँच गया सात और यहाँ पे ये पाँच में से तीन गया दो, ट्वेंटी सेवन रिमाइंडर आएगा। उसी तरह से अगर आप 132 को भी 35 से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर 27 आएगा और 237 को अगर आप 35 से डिवाइड करोगे तो भी रिमाइंडर 27 आएगा। तो प्रोसेस आपको पता चल गया कैसे निकालना है कि अगर आप बराबर रिमाइंडर चाहिए तो इनके जो डिफरेंस हैं उनको निकालो और जो नंबर्स इनके डिफरेंस से आता है उनका H.C.F निकाल लो तो आपको आंसर आ जाएगा। जो नेक्स्ट प्रॉब्लम है वो और भी इंटरेस्टिंग है कि the H.C.F of two number each having three digit, यानी कि दो नंबर्स ऐसे हैं जिनके अंदर तीन डिजिट है, is 17 and their L.C.M is 714, find the sum of the numbers. तो इसमें हमें क्या करना होता है कि हमें हमें H.C.F और you know L.C.M दिया गया है, तो H.C.F अगर उनका 17 है इसका मतलब कि वो नंबर क्या होंगे, 17 के मल्टीपल होंगे, मतलब जो भी दो नंबर्स हैं। एक एग्जांपल से समझिए कि मान लो हमारे पास एक नंबर है एक्स और दूसरा नंबर है वाई और इनका H.C.F है हमारा मान लो 17, यानी कि 17 जो है x को डिवाइड कर देगा, यानी कि x 17 इंटू समथिंग होगा। उसी तरह से 17 y को भी डिवाइड कर देगा, यानी कि y 17 इंटू समथिंग होगा। तो वो दो नंबर मैं ले लेता हूँ कि वो नंबर है 17a और 17b, ठीक है। अब ये दिया गया है कि इनका जो प्रोडक्ट होता है, आपको कॉन्सेप्ट पता है कि अगर दो नंबर्स लें और उनका प्रोडक्ट निकालें तो प्रोडक्ट जो होता है वो L.C.M और H.C.F, तो हमारा H.C.F है 17 और L.C.M है 714, तो उनके बराबर होगा। तो इसको अगर आप सिंप्लीफाई करोगे तो यहाँ से a इंटू बी आपको क्या मिलेगा, 17 17 तो कट गया और 714 बाई 17 करोगे तो आपको आ जाएगा फोर्टी टू। आप इसको देख लो, सत्रह चौका अड़सठ आएगा तो यहाँ से तीन और तीन और चार तो चौंतीस, सत्रह दूनी चौंतीस। तो ए इंटू बी जो है वो फोर्टी टू आ गया। अब हमें क्या करना होता है कि ए और बी को आ, इस तरह से पेयर्स बनाने होते हैं कि वो जो दो नंबर्स आए वो आपस में को प्राइम हो। हमने को प्राइम का कॉन्सेप्ट डिस्कस किया है। तो वो कितने पेयर्स बनेंगे, जैसे कि मैं आपको लिखता हूँ फिर समझाता हूँ। जैसे 42 लेना है तो एक पेयर तो बन जाएगा वन और 42। आप अगर रिलेटिवली को प्राइम नंबर की बात करें जिनका प्रोडक्ट 42 हो तो एक तो नंबर आएगा वन और 42, दूसरा पेयर बनेगा टू और 21, आ, तीसरा पेयर क्या बनेगा, तीसरा पेयर बनेगा थ्री और 14। थ्री और 14 का भी जो H.C.F है वो वन ही होगा। आ, उसके बाद फोर से तो डिवाइड होगा नहीं, फाइव से नहीं होगा, सिक्स से हो जाएगा, तो सिक्स और सेवन, ठीक है। तो ये हमारे पास चार पेयर बन रहे हैं जिनके प्रोडक्ट जो है 42 के बराबर हो रहा है और जो आपस में रिलेटिवली प्राइम भी हैं। ये बात ध्यान में रखने की बात है कि जब भी हम H.C.F की बात करते हैं तो अगर 17 ए और 17 बी ले रहे हैं तो ये जो दो नंबर ए और बी होते हैं वो आपस में रिलेटिवली प्राइम होने चाहिए, ठीक है। अदरवाइज H.C.F 17 नहीं होगा, वो रिलेटिवली प्राइम नहीं होंगे तो H.C.F 17 से ज़्यादा हो जाएगा। तो ये चार पेयर बन रहे हैं। अब हमें कौन सा पेयर सूटेबल होगा वो चुनना है, तो वो कैसे हम डिसाइड करेंगे। मान लो अगर हमने ए को वन लिया और बी को 42 लिया तो 17 इंटू ए कितना हो जाएगा, 17 होगा। पर हमें दोनों नंबर कितने चाहिए, दोनों नंबर थ्री डिजिट के चाहिए, तो ये हम पॉसिबिलिटी नहीं ले सकते ए और बी का। क्या हम ये ले सकते हैं, अगर हम टू लें तो 17 इंटू टू थर्टी फोर आएगा, तीन डिजिट का नंबर नहीं मिलेगा, तो ये भी हम नहीं ले सकते। आ, क्या हम थ्री और फोर्टीन ले सकते हैं, तो थ्री और फोर्टीन अगर हम आ, बात करें तो सेवनटीन इंटू थ्री फिफ्टी वन, तो वो भी तीन डिजिट का नहीं बनेगा, तो ये भी नहीं ले सकते। तो हमें एक ही पेयर बचा, तो सेवनटीन ए की वैल्यू हम सिक्स लेंगे और बी की वैल्यू हम सेवन लेंगे। I hope आप ये बात समझ पाए कि हमने कैसे वैल्यू सेलेक्ट किया है ताकि जो नंबर आए सेवनटीन ए और सेवनटीन बी वो तीन डिजिट का नंबर हो। तो सिक्स से डिवाइड करने पे ये सेवनटीन इंटू सिक्स कितना होगा, सेवनटीन इंटू सिक्स हो जाएगा सत्रह गुना छः तो वन हंड्रेड टू, और seventeen into seven one hundred nineteen. तो ये दो नंबर्स हमें मिले। और हमें क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि इनका सम निकालना है, तो इनका सम अगर हम निकालेंगे तो वन हंड्रेड नाइनटीन और वन हंड्रेड टू, तो आंसर आ जाएगा टू हंड्रेड ट्वेंटी वन। तो ये एक अच्छा सवाल था, I hope कि आपको अच्छा लगा होगा।
अब जो नेक्स्ट सवाल है कि find the least number which when divided by six seven eight nine and twelve leaves the same remainder one in each case. तो ये एक इजी सवाल है। तो इसमें क्या है, हमें जो रिक्वायर्ड नंबर है, जो आंसर होगा वो क्या होगा, वो L C M हम निकालेंगे किसका, सिक्स का, सेवन का, एट का, नाइन का और ट्वेल्व का, और उस L C M में हम वन को ऐड कर देंगे। तो जो आंसर आएगा, अगर आप इनका L C M निकालोगे तो L C M आएगा 504 और प्लस वन करोगे तो आएगा 505। आई होप कि आप L C M निकाल पाओगे। कैसे L C M निकालना है, अगर आपको लग रहा है कि नहीं निकाल पाएंगे तो मैं आपके लिए निकाल देता हूँ। Six seven eight nine twelve. तो अगर आप डिवीज़न मेथड से निकालो तो टू से थ्री हो जाएगा, टू से ये सेवन होगा, टू से ये फोर हो जाएगा, टू से ये नाइन रहेगा, टू से ये सिक्स रहेगा। फिर अगर आप टू से दोबारा करो तो ये थ्री रहेगा, ये सेवन रहेगा, ये टू हो जाएगा, ये नाइन रहेगा और ये थ्री हो जाएगा। अब आप थ्री से कर लो तो थ्री से करोगे तो क्या होगा, थ्री से करोगे तो ये वन होगा, ये सेवन होगा, ये टू होगा, ये थ्री होगा और ये वन होगा। तो पूरी तरह से हो गया। तो two into two four into three, चार बारह, बरसती चौरासी, चौरासी गुना छः, तो चौरासी गुना छः अगर करा गया तो आपको फाइव हंड्रेड फोर यानी कि जो L C M है वो फाइव हंड्रेड फोर आ जाएगा। ठीक है, तो ये तो इजी सवाल था। अगले सवाल पे चलते हैं। Find the greatest number of five digit. पांच डिजिट का सबसे बड़ा नंबर जो कि डिविजिबल हो पंद्रह से, इक्कीस से और छत्तीस से। तो इसके सॉल्यूशन निकालने के लिए हम क्या करते हैं कि जो five five digit greatest number है वो फाइव टाइम्स नाइन है, nine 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 nine, ये फाइव डिजिट का ग्रेटेस्ट नंबर है। पर हमें एक ऐसा नंबर चाहिए जो पंद्रह, इक्कीस और छत्तीस से डिवाइड हो जाए। तो हम क्या करेंगे कि वो नंबर जो है हम ले लेते हैं L C M of fifteen, twenty one और थर्टी सिक्स। तो अगर आप L C M of fifteen, twenty one और थर्टी सिक्स निकालोगे तो कितना होगा, मैं निकाल के आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो। यहाँ पे हम सीधे लेते हैं थ्री से, तो यहाँ पे आएगा फाइव, यहाँ पे आएगा सेवन और यहाँ पे आएगा ट्वेल्व। तो पंद्रह गुना सात एक सौ पाँच, एक सौ पाँच गुना बारह, तो कितना हो जाएगा, एक सौ बारह सौ साठ, एक सौ पाँच गुना बारह यानी कि बारह सौ साठ, ट्वेल्व हंड्रेड सिक्सटी इसका L C M है। यानी कि ट्वेल्व हंड्रेड सिक्सटी एक ऐसा नंबर है जो फिफ्टीन, ट्वेंटी वन और थर्टी सिक्स से डिवाइड हो जाएगा। पर हमें वो ग्रेटेस्ट नंबर चाहिए जो कि फाइव डिजिट का। तो उस केस में हम क्या करेंगे कि ये फाइव डिजिट का जो नंबर है इसमें हम ट्वेल्व हंड्रेड सिक्सटी से डिवाइड करेंगे, ठीक है, और देखेंगे कि इसको डिवाइड करने पर रिमाइंडर कितना आता है, ठीक है। तो अगर आप डिवाइड करोगे तो कितना बार में डिवाइड हो जाएगा, आप इसको डिवाइड करो, बारह सते चौरासी, बारह बटे छियानवे, आठ छः अड़तालीस, नहीं सात से नहीं होगा, छः बार में, तो शून्य, छः छः छत्तीस के छः हाथ में तीन, छः दूनी बारह, तीन पंद्रह के पाँच हाथ में एक, छः एकम छः एक सात, ठीक है। I think सात बार में भी हो जाएगा ये। यहाँ पे एक बार और हम आठ से तो छियानवे हो रहा है ना, सात से करेंगे, सॉरी। तो सात से अगर हम करेंगे तो कितना होगा, सात जीरो सचक बयालीस के दो हाथ में चार, सात दूनी चौदह, चार अठारह के आठ हाथ में एक, सात एकम सात एक आठ, अट्ठासी सौ बीस। तो यहाँ से आएगा नौ, यहाँ से आएगा सात, यहाँ से आएगा एक और यहाँ से आएगा एक, और फिर यहाँ से लिखो आप नौ, ठीक है। अब I think आठ बार में हो जाएगा, बारह आठ अठहत्तर से, आठ बार में या नौ बार में, अगर आप आठ बार में करोगे तो आप बारह अठे छियानवे, नौ बार में तो वन जीरो एट, नौ बार में I think हो जाएगा। नौ शून्य शून्य, नौ छक चौवन के चार हाथ में पाँच, नौ दूनी अट्ठारह और पाँच तेईस के तीन हाथ में दो और नौ एकम नौ दो ग्यारह, ठीक है। तो यहाँ से आएगा नाइन, यहाँ से आएगा फाइव और यहाँ से आएगा फोर। तो आपका जो रिमाइंडर है वो आ रहा है फोर फिफ्टी नाइन, ठीक है। तो यानी कि एक ऐसा नंबर जो इनके L.C.M से डिवाइड हो रहा है तो रिमाइंडर आ रहा है फोर फिफ्टी नाइन। तो इसमें से अगर आप 459 को माइनस कर दो, यानी कि जो रिक्वायर्ड नंबर है वो क्या आएगा nine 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 nine, इसमें से आप 459 को माइनस करो तो जो आएगा वो आएगा जीरो, यहाँ से आएगा आपका फोर, यहाँ से आएगा आपका फाइव, यहाँ से आएगा नाइन और नाइन। तो ये हो गया आपका आंसर। मतलब ये जो है वो फाइव डिजिट का सबसे बड़ा नंबर है जो कि इन तीनों नंबर से डिवाइड हो जाए। तो I hope कि आपको आइडिया कैसे है वो समझ में आ रहा है। अब आगे चलते हैं। The product of two number is two zero two eight and their H C F is thirteen, the number of such pairs is. तो फिर से वही कॉन्सेप्ट है कि आप उनका H.C.F अगर थर्टीन है तो वो नंबर हम लेंगे thirteen A into thirteen B is equal to two zero two eight. तो यहाँ से ए बी क्या आएगा, यहाँ से ए बी आएगा two zero two eight divided by one sixty nine. Divide करना पड़ेगा टू जीरो टू एट में अगर आप वन सिक्सटी नाइन से डिवाइड करोगे तो वन बार में जाएगा वन सिक्सटी नाइन, यहाँ से आएगा बारह, एक बारह में से नौ गया तीन और ये हो गया नौ, नौ में से छः गया तीन और ये जीरो, तो यहाँ पे एट। फिर I think दो बार में डिवाइड हो जाएगा, नौ दूनी अठारह के आठ हाथ में एक और सोलह दूनी बत्तीस एक तैंतीस, तो ये जीरो हो गया। यानी कि ये ए इंटू बी जो हो रहा है वो हो रहा है ट्वेल्व के बराबर। अब ए इंटू बी ट्वेल्व के बराबर हो रहा है, यानी कि हमें आ, वैसे पेयर्स बनाने हैं ए इंटू बी के आ, जो कि रिलेटिवली प्राइम हो और जिसका प्रोडक्ट ट्वेल्व हो। तो एक तो पेयर हो जाएगा वन और ट्वेल्व, ठीक है।
टू और सिक्स नहीं ले सकते, हाँ, क्योंकि टू और सिक्स रिलेटिवली प्राइम नहीं है। जो लोग सोच रहे हैं कि टू और सिक्स ले लेंगे तो टू और सिक्स नहीं ले सकते हैं क्योंकि इनका ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर टू होगा या H C F टू होगा। थ्री और फोर ले सकते हैं क्योंकि थ्री और फोर रिलेटिवली प्राइम है। तो हमारे पास ऐसे दो पेयर्स बन रहे हैं। तो हमसे पूछा गया है कि आ, कितने ऐसे पेयर हैं, the number of such pairs is, तो ऐसे दो पॉसिबिलिटी हैं, यानी कि एक तो नंबर हो सकता है तेरह और दूसरा नंबर हो सकता है तेरह गुना बारह, ठीक है, और दूसरा नंबर हो सकता है तेरह गुना तीन और तेरह गुना चार, ठीक है। तो इन दोनों का जो H C F है वो तेरह होगा और L C M जो है इतना है, प्रोडक्ट जो है वो टू जीरो टू एट है। तो करेक्ट आंसर कितने पेयर होंगे, टू पेयर्स होंगे। ये अच्छा सवाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि 21 mango trees, 42 apple trees and 56 orange trees have to be planted in a row such that each row contain the same number of trees of one variety. तो यानी कि एक रो के अंदर एक ही वेराइटी के ट्री होनी चाहिए और minimum number of rows in which the trees may be planted is. तो कैसे सॉल्व करेंगे? तो इसको सॉल्व करने के लिए हमें सबसे पहले आ, आ, हमें निकालना पड़ेगा इनका H.C.F. मतलब H.C.F क्यों निकालना पड़ेगा? क्योंकि हमें 21 मैंगो ट्रीज़ को रो वाइज लगाना है और हर रो के अंदर सेम नंबर ऑफ ट्री होने चाहिए, ठीक है। तो इसका मतलब कि आ, क्या पॉसिबिलिटी है कि अगर आप इनका H.C.F निकालेंगे, मैं सबसे पहले आपको निकाल के बताता हूँ। H.C.F of 21, forty two और 56, तो I think ये कितना हो जाएगा, चौ सात सात हो जाएगा, सात चौदह नहीं होगा, आ, आप निकाल लो अगर कंफ्यूजन है तो। 42 और 21 का तो सिंपल आ गया एक बार में, सॉरी दो बार में 42, ये हो गया जीरो, और फिर 56 और 21 का निकालोगे तो दो बार में क्या होगा 42, फिर आएगा 14, 14 को डिवाइड करोगे 21 तो एक बार में 14, रिमाइंडर 7, और फिर 14 को डिवाइड करोगे तो दो बार में 14 यानी कि रिमाइंडर 0, तो H.C.F हो गया 7। तो अब हमें total number of minimum number of rows कितने चाहिए, तो 21 मैंगो ट्री है तो 21 बाई 7 मैंगो के लिए चाहिए, 52 एप्पल ट्री है तो 52 बाई 7 एप्पल के लिए चाहिए, और 56 हैं ऑरेंज तो 56 बाई 7, तो कितना होगा ये तीन प्लस सचक बयालीस प्लस सत्ता अठे छप्पन, तो आठ छः चौदह तीन सत्रह, यानी कि सत्रह रोज चाहिए जिसमें, तो करेक्ट आंसर हो गया सी, ठीक है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि a person has to completely put each of the three liquids Four hundred three litres of petrol, four sixty five litres of diesel and 496 liter of Mobil oil in bottles of equal size without mixing any of the above three types of liquid such that each bottle is completely filled. What is the least possible number of bottles required? तो जो लोग स्मार्ट हैं वो समझ चुके होंगे कि ये सवाल जो है अलग नहीं है, ये सवाल एग्जैक्टली जो हमने पिछला सवाल किया है उसी की तरह के है। तो हमें क्या निकालना पड़ेगा, हमें सबसे पहले निकालना पड़ेगा ये तीनों नंबर, यानी कि 403, 465 और आपको 496 का जो है H C F. तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, बाकी के कैलकुलेशन आप करिएगा। तो H C F of 403, 465 और 496, ये मैं आपके लिए होमवर्क की तरह छोड़ रहा हूँ, आप इसका H C F निकाल पाएंगे। इसका H C F होगा 31, ठीक है, सिंपल है। चलो मैं आपको निकाल के दिखा ही देता हूँ, आप सोचोगे कि आ, कैसे निकालना है। तो 403 से अगर आप इसको डिवाइड करोगे तो एक बार में आ, ये आएगा 403, ठीक है। यहाँ से आएगा आपको 62, 62 को आप डिवाइड करोगे 403 तो कितना बार में, सात नहीं छः बार में, तो छत्तीस, अच्छा छः दूनी बारह दो हाथ में एक, अच्छा एक छत्तीस एक सैंतीस, तीन सौ बहत्तर, यहाँ से आया एक, यहाँ से आया दस में से सात गया तीन, फिर बासठ दो बार में तो बासठ, ये हो गया जीरो। फिर इकतीस और 496, तो 496 को डिवाइड करना है 31 से, हो जाना चाहिए एक ही बार में, तो एक बार में हो गया 31, फिर यहाँ से आया आपका कितना आएगा 8, और यहाँ से आया 1 और फिर 6, फिर यहाँ पे जाओगे 6 बार में तो 186, तो रिमाइंडर आ गया 0, यानी कि 31 H C F हो गया। अब हमें मिनिमम नंबर क्या पूछ रहा है कि without mixing any of the above three liquid in each bottle, तो what is the least number of bottles required. तो देखो आ, हमें थर्टी वन लीटर्स के अगर बोतल चाहिए, ठीक है, आप दोबारा पढ़िए, person has to completely put each of the three liquids this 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 in bottles of equal size without mixing any of the above three types such that each bottle is completely filled. What is the least number of such bottles required? तो हमें एक ऐसा बोतल चाहिए जिसकी कैपेसिटी 31 लीटर हो। तो uh, और कितने हमें बोतल्स चाहिए, तो हमें चाहिए 403 uh, जो कि लीटर्स ऑफ पेट्रोल है, तो डिवाइडेड बाई 31 प्लस 465, इसको हम 31 से डिवाइड करेंगे, और 496 इसको हम 31 से डिवाइड करेंगे। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो जो टोटल आएगा वो आंसर आएगा आपका 44। तो करेक्ट आंसर है यहाँ पे 44, ठीक है।
ओके, आगे चलते हैं। ये एक काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम है और कई बार पूछा भी जाता है कि three girls start jogging from the same point around a circular track, each one completes one round in 24 second, 36 second and 48 second respectively. After how much time they will meet again. तो इस तरह के क्वेश्चन में क्या होता है कि आप 24 का, 36 का और 48 का L.C.M निकाल लो। तो ये आप एक ही बार में आप 12 से तीनों डिवाइड हो जा रहा है, तो यहाँ से आएगा 2, यहाँ से आएगा 3 और यहाँ से आएगा 4। तो L.C.M कितना होगा, L.C.M हो जाएगा बारह गुना दो गुना तीन गुना चार, तो बारह दूना चौबीस या बहत्तर, और ऐसे लिख लीजिए चार तीन बारह और बारह गुना बारह पर बढ़ा चौवालीस से टू एटी एट, तो टू एटी एट यानी कि दो दो सौ अट्ठासी सेकेंड के बाद वो दोबारा मिलेंगे। तो दो सौ अट्ठासी सेकेंड का मतलब क्या हो गया कि दो सौ अट्ठासी को अगर आप सिक्सटी से डिवाइड करोगे तो छः चौका चौबीस, दो सौ चालीस, तो आठ चार, तो यानी कि चार मिनट अड़तालीस सेकंड के बाद, चार मिनट अड़तालीस सेकंड कोई ऑप्शन नहीं है। चार तीन बारह दूना चौबीस, चौबीस और गुना बारह, तो दो सौ चालीस। वेट ए मिनट, यहाँ पे मैं एक छोटी सी गलती कर रहा था, इसी कारण से गड़बड़ हो गया। ये L.C.M जो मैं निकाल रहा हूँ यहाँ पे वो गलत निकाल दिया, क्योंकि जब मैंने इसको ट्वेल्व से डिवाइड किया तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये एक बार और भी टू से डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ से आएगा टू वन, यहाँ से आएगा थ्री और यहाँ से आएगा ये टू। तो जो L.C.M आपका आएगा वो कितना आएगा, बारह गुना दो गुना तीन गुना दो, तो बारह गुना बारह गुना बारह, दो दूनी चार तीन बारह, यानी कि एक सौ चौवालीस, यानी कि एक सौ चौवालीस सेकेंड। तो एक सौ चौवालीस सेकेंड का मतलब कितना हो गया कि साठ दूना एक सौ बीस, दो मिनट चौबीस सेकेंड। तो दो मिनट चौबीस सेकेंड हमारा ऑप्शन हो जाएगा बी, यानी कि वो दो मिनट चौबीस सेकेंड के बाद दोबारा मिलेंगे। ठीक है, आइए लास्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The traffic lights at three different signal point change after 45 second, 75 second and 90 second respectively. If all change simultaneously at this hours, they will change again simultaneously. तो ये सिंपल सी बात है कि इसमें भी L.C.M का कॉन्सेप्ट लगेगा। अगर हम इसको 15 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 3, ये आएगा 5 और ये आएगा 6। यहाँ इस बार हम गलती नहीं करेंगे, इसको दोबारा हम 3 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 1, ये आएगा 5 और ये आएगा 2। तो L.C.M कितना हो गया, L.C.M हो गया 15 गुना 3 गुना 5 गुना 2, तो पंद्रह तिया पैंतालीस दूना नब्बे, नब्बे पचे पाँच दूना दस तिया तीस, तीस और पंद्रह चार सौ पचास, यानी कि वो दोबारा चार सौ पचास सेकंड के बाद मिलेंगे। तो 450 सेकंड का मतलब क्या हो गया, 450 सेकंड का मतलब कि अगर आप 60 से डिवाइड करो तो सच्छक बयालीस, चार सौ बीस, ठीक है, तीस, यानी कि सात मिनट तीस सेकंड के बाद। तो सात बीस में था तो सात सत्ताईस और फिर तीस, सात पैंतालीस, तो सात बज के सत्ताईस मिनट पैंतालीस सेकंड पे ये दोबारा जलेंगे। I hope कि आपको पता चल गया कि वो 450 सेकंड बाद दोबारा एक साथ जो है सिग्नल चेंज होंगे। तो इसका मतलब कि वो सात मिनट तीस सेकंड के बाद, तो यहाँ पे बीस सात सत्ताईस हो गया और पंद्रह और तीस पैंतालीस, यानी कि जो सेकंड ऑप्शन है वो करेक्ट हो गया। ठीक है, तो इस तरह से हमने देखा कि L.C.M कैसे निकालते हैं, H.C.F कैसे निकालते हैं और उससे releted डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स के बारे में हमने इसमें बात किया। आप हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएँ कि इस वीडियो में आपने क्या-क्या सीखा या आपको क्या लगा ये वीडियो देख के, क्या हमने जो प्रॉब्लम्स लिए वो काफ़ी आसान थे या मुश्किल थे, जैसे भी थे उसके बारे में हमें ज़रूर बताएं, अपनी राय दें। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें क्योंकि यही हमारा एक मोटिवेशन होता है। और अगर आप अन्य दोस्तों को जानते हैं जिनके लिए ये यूजफुल हो सकता है तो आप उनके साथ ही वीडियो को साझा भी कर दें। तो जैसा कि लास्ट में बोलते हैं ना सारे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, तो वो सब आप करें, आप समझदार हैं और समझदार को बार-बार समझाने की ज़रूरत तो होती नहीं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद। ऐसे वीडियो लेकर मैं आता रहूँगा बार-बार।